हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको grafting जो है, grafting के प्रकार बताने जा रहा हूँ। तो यह जो grafting हम करने जा रहे हैं, यह देखिएगा, यह वी grafting नहीं है, यह जेड grafting है, इसे Tongue grafting भी कहते हैं और इसे whip grafting भी कहते हैं। तो इसमें क्या किया जाता है दोस्तों, देखिएगा, यहाँ एक तरफ से चाप मारते कम्प्लीटली तिरछा और उसको उड़ा देते हैं, और उसके बाद में उड़ाने के बाद में उसमें ये देखिएगा, उड़ाने के बाद में वहीं से एक फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट नीचे से एक फिर से वर्टिकल कट मारते हैं। ये देखिएगा यहाँ पर, ये इसमें इसमें यह क्लिप्ड grafting है जो कि छाल के साथ में हार्ड वुड है थोड़ा, और कितने परसेंट पे, ten percent, ten percent total bark के। यहाँ भी देखिएगा, यहाँ यहाँ जो है, यहाँ सेंटर से इंसर्ट किया गया है वर्टिकली, तो यहाँ भी क्लेफ्ट grafting है। तो cleft grafting means hard wood के साथ में बार्क रहती है, उसे क्लेफ्ट grafting कहते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बड़ी जैसी रूट स्टॉक रही, कंसीडर करो ब्रांच रही, तो उसमें समझो आपका scion मोटा नहीं है, पतला है, और आपका वहाँ मोटा मोटा है कंसीडर करो रूट स्टॉक, तो उस वक्त में आपको एडजस्ट करके 50 परसेंट में से आपको वर्टिकल कट नहीं लेना है, साइड में 20 परसेंट से आपको वर्टिकल करना है ताकि scion का जो बार्क है वहाँ को मैच हो। तो दोस्तों मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और ऑल जो है ऑल को क्लिक कीजिए ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मैं आपसे गुजारिश यही करूँगा कि सब्सक्राइब करने से फ़ायदा ये है कि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। अब पुराने वीडियोस के बारे में क्या, तो आप पुराने वीडियोस के लिए मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। तो देखिएगा अब यहाँ जो whip grafting है, जिसे Tongue grafting भी कहा जाता है, यहाँ देखिएगा इस प्रकार, देखिएगा इस प्रकार शेप में पहले तिरछा कट मार लीजिएगा और उसके बाद में एक वर्टिकल कट पतला एकदम टेन परसेंट से ऊपर लीजिएगा और ये देखिएगा इसे जेड टाइप का आकार बनता है। तो जनरली यहाँ जो grafting है तो एप्पल, ये देखिएगा जेड साइज का, तो यहाँ जनरली एप्पल का जो प्रोपेगेशन है, एप्पल का grafting, एप्पल grafting में किया जाता है। यहाँ जेड नुमा आकार बन गया है देखो, और इसलिए इसे जेड grafting, कोई टी whip grafting, कोई इसे Tongue grafting भी कहते हैं। तो यहाँ जो टंग या वी grafting, अपना जेड grafting है या whip grafting है, यह जनरली सेब के पौधों के लिए grafting के लिए सेब के इस्तेमाल किया जाता है। तो हम आपके डिमांड पर, कुछ लोगों के डिमांड पर यहाँ whip grafting जो कि एप्पल में किया जाता है, वह grafting का प्रकार आपको हम समझा रहे हैं यहाँ पर। तो यह जो पौधा है दोस्तों, आ, बाकी प्रोसेस तो सेम है, लपेटने वगैरह का जो प्रोसेस है आ, सेम है, लेकिन आपको एक बता देना चाहता हूँ स्पेशल थिंग कि जब भी यहाँ हार्ड टाइप का जो आपका अगर रूटी स्टॉक है कड़क वाला, इसके लिए सॉफ्ट वाली जीरो एम एम की झिल्ली इस्तेमाल नहीं किए नहीं कीजिएगा, क्योंकि वह टाइट नहीं बैठता। तो इसके लिए 52 माइक्रॉन वाला जो पॉलीथीन है, जीरो से लगभग चार गुना मोटा, तो उसका पॉलीथीन इस्तेमाल की कीजिएगा ताकि जो इसका पकड़ है वह मजबूत हो और एयर टाइट हो। तो देखिएगा इसका धागा भी बनता है, धागा यानी आप इसको स्नैच करते हैं तो इसका यह धागा छोड़ता है क्योंकि इलास्टिसिटी होने के कारण। तो यहाँ पॉलीथीन कहाँ मिलती है उसके बारे में बता चुका हूँ कि बड़े जो पॉलीथीन के शॉप्स है हर तालुका प्लेसेस पे जहाँ पर शॉप ही है, देखिएगा यहाँ किस प्रकार इंसर्ट करने का, देखिएगा यह एक दूसरा प्रकार है, यह उसी टाइप का है यहाँ। तो दोस्तों इस पौधे पे लगभग छः या सात प्रकार के मैंगो का हमने सायन फिट किया है। तो आप मेरा ये जो चैनल है वो सब्सक्राइब करने के लिए मैं रिक्वेस्ट इसलिए कर रहा हूँ डबल से और से कि सब्सक्राइब करने से मेरा जो रैंकिंग है वह बढ़ता है और जो भी वीडियोज़ आप देखते हैं तो ऐसी ही आपको जिस प्रकार नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते हैं किसी चैनल के, तो उस प्रकार मेरे अगर से लाइक्स बढ़ते हैं और सब्सक्राइबर बढ़ते हैं दोस्तों, तो मेरा चैनल कोई अगर से देखे या ना देखे, उस बंदे के जब वो किसी वीडियो को देखता है तो उसके नीचे एक नोटिफिकेशन जाता है। तो यहाँ एक फ़ायदा है। इसलिए मेरी आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। हालांकि देखना ना देखना बात का मैटर है, कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि सर सब्सक्राइब करने के बाद में नोटिफिकेशन मिलते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। नोटिफिकेशन आने के बावजूद भी अगर आपको देखना नहीं है तो आप आ, ना देखते हुए उसे पास आउट कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन यही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लाइक और सब्सक्राइब।